हेलो स्टूडेंट्स, मैं आनंद सर स्वागत करता हूं आप सभी का आपके अपने यूट्यूब चैनल Sci-Fi Study में। स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम लोग class 10th math board exam 2023 के हर साल पूछे जाने वाले महत्वपूर्ण प्रश्नों को यहाँ पे हल करने वाले हैं। इस वीडियो से पहले स्टूडेंट्स महत्वपूर्ण प्रश्नों के और भी वीडियो हमने बनाया हुआ है। अगर वह वीडियो आप नहीं देखे हुए हैं तो नीचे डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, वहां से पीछे की वीडियो देख सकते हैं। और स्टूडेंट्स, अगर आप चैनल पे नए हैं और अब तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ तो एक बार चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। यहाँ पे जितने भी प्रश्न हैं सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम 2023 के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण है और निश्चित ही रूप से आपके एग्जाम में इन्हीं प्रश्नों में से प्रश्न देखने को मिलेंगे। वीडियो को स्टार्ट करते हैं। प्रश्न नंबर एक है, एक नाव की शांत जल में चाल 15 किलोमीटर प्रति घंटा है। नाव धारा की दिशा में 30 किलोमीटर जाने में तथा धारा के विपरीत दिशा में 30 किलोमीटर वापस लौटने में कुल 4 घंटा 30 मिनट में पूर्ण करता है। धारा की चाल ज्ञात कीजिए। यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है। इस, इस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में निश्चित रूप से आएंगे। ठीक है, इस प्रकार का एक प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में जरूर आएगा। तो देखिए यहाँ पे क्या है, देखिए अब हमें धारा की चाल नहीं पता है तो धारा की चाल को हम यक्स मान लेंगे। अब देखिए जब धारा की दिशा में 15 किलोमीटर जा रहा है तो जो धारा की चाल होगी और जो नाव की चाल होगी वह दोनों प्लस हो जाएगी, यानी यक्स प्लस 15 या 15 प्लस यक्स हो जाएगी। ठीक है, लेकिन धारा के जब विपरीत दिशा में होगी तो नाव की स्पीड तो 15 किलोमीटर होगी, लेकिन धारा उसका क्या करेगी, विरोध करेगी। ठीक है, यानी उसके स्पीड को रोकने का प्रयास करेगी। तो वह 15 किलोमीटर में से 15 में से हम क्या कर देंगे, जो धारा की चाल हम यक्स माने हुए हैं वह माइनस कर देंगे। तो वही चीज यहां पे लिखेंगे स्टूडेंट्स, हम मान लेंगे कि माना धारा की चाल यक्स है। आप लिखेंगे माना, माना धारा की चाल, माना धारा की चाल यक्स है। ठीक है, धारा की चाल यक्स है। अब देखिए नाव की दिशा में, ठीक है ना, धारा की दिशा में नाव की चाल, उसको अब हम लोग निकालेंगे। तो यहां पे लिखेंगे धारा की दिशा में, धारा की दिशा में नाव की चाल, नाव की चाल। यह बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और यह बोर्ड एग्जाम में चार नंबर का प्रश्न है। ठीक है, तो धारा की दिशा में जब धारा और नाव दोनों की दिशा एक ही होगी, तो यानी पंद्रह किलोमीटर के रफ्तार से चल रही है और यक्स धारा की चाल है, तो यह प्लस हो जाएगा। ठीक है, यह क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, यानी पंद्रह प्लस यक्स किलोमीटर प्रति घंटा, किलोमीटर प्रति आवर। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि लाइन आप समझ गए होंगे। अब धारा की विपरीत दिशा में नाव की चाल, अब इसको हम लोग निकालेंगे। ठीक है, तो यहां पे लिखेंगे धारा की विपरीत दिशा में नाव की चाल, नाव की चाल बराबर। अब देखिए जो धारा की चाल है वह क्या करेगी, इस गति का विरोध करेगी, यानी पंद्रह माइनस यक्स किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब स्टूडेंट्स आपको पता होगा कि समय बराबर होता है दूरी बटे चाल। तो अब यहां से इसका प्रयोग, इस फार्मूले का प्रयोग हम लोग करेंगे। समय बराबर दूरी बटे चाल का प्रयोग करेंगे। तो अब यहां से लिखेंगे, अब धारा की दिशा में तीस किलोमीटर जाने में जो समय लगेगा उसका प्रयोग करेंगे यहाँ पे। तो लिखेंगे धारा की दिशा में, धारा की दिशा में कितना दूरी तय करता है, तीस किलोमीटर। तीस किलोमीटर जाने में लगा समय, जाने में लगा समय। अब देखिए जाने में जो समय लगता है, तो देखिए क्या फार्मूला होता है कि समय बराबर दूरी बटे चाल। तो दूरी कितना है, तीस है। ठीक है, और धारा की दिशा में जो नाव की चाल है वह पंद्रह प्लस यक्स है, तो पंद्रह प्लस यक्स। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि लाइन आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। ठीक है, अब देखिए धारा के विपरीत दिशा में तीस किलोमीटर जाने में लगा समय, तो यहाँ पे वही चीज अब इसको लिखेंगे, धारा की यहाँ पे विपरीत, बाकी चीजें वही ऊपर वाली रहेंगी, लगा समय, यह क्या हो जाएगा तीस बटे में धारा की विपरीत दिशा में उसकी चाल क्या है पंद्रह माइनस यक्स, तो पंद्रह माइनस यक्स, और यह सभी घंटे में होगा हावर यहाँ पे। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि इतनी बात आप समझ गए होंगे। यहाँ पे यच हमने लिखा, यच मतलब आवर, आवर मतलब घंटे, ठीक है। अब देखिए दोनों में जो समय लगता है यहाँ पे दिया हुआ है कि धारा के विपरीत, धारा की दिशा में 30 किलोमीटर जाने और धारा की विपरीत दिशा में 30 किलोमीटर लौटने में कुल जो समय लगता है 4 घंटा 30 मिनट, यानी साढ़े चार घंटा लगता है। तो अब यहां से हम लोग यूज करेंगे प्रश्नानुसार। यहां से देखिए क्या लिखेंगे, प्रश्नानुसार इन दोनों, इन दोनों समय को जोड़कर और साढ़े चार घंटा के बराबर कर देंगे। तो यहां से क्या लिखेंगे, देखिए यहां से तीस बटे तीस बटे पंद्रह प्लस यक्स प्लस तीस बटे पंद्रह माइनस यक्स बराबर चार घंटा तीस मिनट है, तो उसको हम लोग कन्वर्ट करेंगे, यानी साढ़े चार घंटा, यानी चार सही एक बटे दो घंटा, ठीक है। इसको मिश्रित भिन्न से विषम भिन्न में कन्वर्ट कर लेंगे, दो चौको आठ एक नौ, नौ बटे दो, ठीक है। अब यहां से देखिए इसको हल करेंगे एलसीएम लेकर, तो यहां से तीस जो है क्या हो जाएगा, कॉमन ले लेंगे, यहां से तीस कॉमन ले लेंगे। अब तीस कॉमन ले लेंगे तो यह क्या बचेगा, यहां से देखिए एलसीएम में यह पंद्रह प्लस यक्स और यह पंद्रह माइनस यक्स, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे पंद्रह प्लस यक्स से पंद्रह प्लस यक्स कट जाएगा, बचेगा क्या, पंद्रह माइनस यक्स। तो यहाँ पे लिखेंगे पंद्रह माइनस यक्स, यहाँ पे तीस हमने कॉमन ले लिया है तो यहाँ पे वन रहेगा, ठीक है, वन में गुणा होगा तो यही आएगा, फिर प्लस पंद्रह माइनस यक्स कट जाएगा यहाँ पे, तो क्या बचेगा, पंद्रह प्लस यक्स, ठीक है स्टूडेंट्स। उम्मीद करते हैं कि इतनी बात आपको अच्छी तरह समझ में आ गई होगी। अब यहां से देखिए यह नौ बटे दो, अब यहां से यक्स से यक्स क्या हो जाएगा, कट जाएगा, ठीक है। अब इसको हल कर लेंगे हम लोग, तो देखिए इसको हल करेंगे तो क्या प्राप्त होगा हमें, यहां से देखिए यह हो जाएगा आपका तीस बटे में यह a plus b a minus b के रूप का हो गया, यानी a square minus b square. तो ए का मान पंद्रह, पंद्रह का स्क्वायर क्या हो जाएगा दो सौ पच्चीस माइनस बी स्क्वायर, बी का मान क्या है यक्स, तो यक्स स्क्वायर बराबर नौ बटे में दो, ठीक है स्टूडेंट्स। अब देखिए यहां से इसको हल कर लेंगे हम लोग, यहां से हल करके यक्स का मान निकालना है। यहाँ पे पंद्रह प्लस पंद्रह तीस ये अभी छूटा हुआ है, तो यह क्या हो जाएगा, अब यहां से देखिए आगे जब हल करेंगे तो क्या हो जाएगा, यह हो जाएगा आपका नौ सौ ठीक है, नौ सौ बटे में यहाँ पे देखिए यह क्या हो जाएगा, पच्चीस, दो सौ पच्चीस माइनस एक्स स्क्वायर। अब देखिए इस नौ को अगर हम यहाँ बटे में भेजें तो यह क्या हो जाएगा, यह नौ बटे में चला आएगा और यहाँ पे क्या बचेगा, एक बटे दो। या आप कह सकते हैं कि दोनों साइड हम नौ से भाग दे दिए, ठीक है, दोनों साइड जब नौ से भाग देंगे तो यहाँ पे बटे में नौ हो गया और यहाँ नौ से नौ कट गया, एक बटे दो बच गया। इससे इसको कट कर देंगे तो यह सौ हो गया। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहाँ तक आप बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे। अब तिरछा गुणा कर लेना है, यहाँ से तिरछा गुणा करके और हमें यक्स का मान निकाल लेना है। तो तिरछा गुणा करके यक्स का मान निकालते हैं। यहाँ से देखिए तिरछा गुणा करेंगे तो यह क्या हो जाएगा, दो सौ, दो सौ पच्चीस माइनस यक्स स्क्वायर बराबर टू हंड्रेड। ठीक है, पक्षांतर कर देंगे यहाँ दो सौ पच्चीस को, तो यह क्या हो जाएगा आपका यक्स स्क्वायर बराबर दो सौ माइनस, यहाँ पे देखिए माइनस दो सौ पच्चीस, इधर प्लस में है इधर जाएगा तो माइनस में हो जाएगा। ठीक है स्टूडेंट्स, अब देखिए माइनस कर देंगे तो क्या हो जाएगा, यह दो सौ पच्चीस में से दो सौ गया तो पच्चीस हो जाएगा। ठीक है, माइनस पच्चीस, चिन्ह बड़ी संख्या का होता है, यहाँ माइनस यहाँ माइनस कट जाएगा, प्लस हो जाएगा। हमें यक्स का मान चाहिए, ठीक है, हमें यक्स का मान चाहिए। अब यहाँ से यक्स का मान जब निकालेंगे तो क्या हो जाएगा, यक्स का मान आ जाएगा प्लस माइनस वर्गमूल लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, प्लस माइनस पांच। ठीक है, लेकिन जो ऋणात्मक मान्य होता है वो अमान्य होता है, क्योंकि धारा की जो चाल होती है वह ऋणात्मक नहीं होती है। तो यहां से जो प्लस वाला मान होगा वही हम लेंगे, तो यक्स बराबर फाइव। ठीक है, यानी धारा की जो चाल होगी पांच किलोमीटर प्रति घंटा। ठीक है, यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर दो है, चित्र में ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे तीन और यदि डी सी बराबर एक दशमलव पांच सेंटीमीटर तो ए बी का मान ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब इस प्रश्न को एक एक स्टेप को ध्यान से समझिएगा। यहाँ पे चित्र हमने बनाया हुआ है, प्रत्येक बातों को ध्यान से समझिएगा। सबसे पहले जो चीजें हमें दी गई हैं उसको लिख लेते हैं। तो यहाँ पे पहले लिखेंगे दिया है, ठीक है, दिया है। अब देखिए दिया क्या हुआ, ए ओ बटे में ओ सी, ए ओ बटे में ओ सी बराबर बी ओ बटे में ओ डी बराबर एक बटे तीन। और क्या आपका दिया हुआ डीसी बराबर एक दशमलव पांच सेंटीमीटर, डीसी बराबर एक दशमलव पांच सेंटीमीटर यह दिया हुआ है। अब देखिए जब यह दो चीजें हमें दी हुई हैं तो यहां से हम यह कह सकते हैं कि यहां से जो त्रिभुज ए ओ बी, ठीक है, और त्रिभुज डी ओ सी क्या है, एक समरूप त्रिभुज है। तो यहां से लिखेंगे यह दोनों त्रिभुज आपस में क्या होंगे, समरूप होंगे। तो यहां से लिखेंगे इसलिए त्रिभुज ए ओ बी, ए ओ बी तथा त्रिभुज डी ओ सी, डी ओ सी समरूप होंगे। ठीक है, जब समरूप होंगे तो अब देखिए यहां से क्या हो जाएगा, यहां से क्या प्राप्त होगा हमें, जब समरूप होंगे तो यहां से देखिए ए ओ बटे में ओ सी, ठीक है, ए ओ बटे में ओ सी, यहां से लिखेंगे ए ओ बटे में ओ सी बराबर, अब यहां से क्या हो जाएगा, ए बी बटे में डी सी, ठीक है, समरूप के नियम से, तो ए बी बटे में डी सी। अब मान रख देंगे स्टूडेंट्स यहां से, तो देखिए ए ओ बटे में ओ सी उसका मान क्या है, एक बटे तीन, तो यहां पे रख देंगे एक बटे तीन बराबर ए बी बटे में डी सी, हमें ए बी का मान ज्ञात करना है तो A B as it is रहेगा और डी सी, डी सी का मान एक दशमलव पांच यह दिया हुआ है। अब यहां से तिरछा गुणा करके ए बी का मान निकालेंगे। देखिए तिरछा गुणा करेंगे तो क्या हो जाएगा, यहां से थ्री ए बी बराबर एक दशमलव पांच, देखिए यहाँ पे, तो यहां से क्या लिख लेंगे, ए बी थ्री ए बी बराबर एक दशमलव पांच, यानी ए बी बराबर क्या हो जाएगा एक दशमलव पांच और बटे में थ्री, ठीक है। इस दशमलव को हटाने के लिए ऊपर नीचे हम क्या कर लेंगे, यहां से इस दशमलव को हटाने के लिए ऊपर नीचे दस का गुणा कर लेंगे ताकि दशमलव हट जाए। तो यहाँ पे दस का गुणा करेंगे तो यह दशमलव हट जाएगा, पंद्रह हो जाएगा और नीचे क्या हो जाएगा, तीस हो जाएगा। भाग दे देंगे, पंद्रह कम पंद्रह, पंद्रह दूनी तीस, यानी ए बी का मान आ गया एक बटे दो, ठीक है, एक बटे दो ए बी का मान आ गया। अब इसको दशमलव में बदलेंगे तो यह क्या हो जाएगा, जीरो पॉइंट फाइव सेंटीमीटर, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। तो उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आप अच्छी तरह समझ गए होंगे। अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर तीन है, एक समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल 30 सेंटीमीटर स्क्वायर है, यदि उसकी ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर अधिक है तो आधार की लंबाई ज्ञात कीजिए। ठीक है, अब देखिए यहाँ पे हमें आधार की लंबाई नहीं पता है और प्रश्न में बोला हुआ है कि यदि उसकी ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर अधिक है, तो हमें आधार की लंबाई तो पता नहीं है, तो उसको हम यक्स मान लेंगे और ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर अधिक है, यानी ऊंचाई जो हो जाएगी यक्स प्लस सेवन हो जाएगी। ठीक है, तो यहां से लिखेंगे, हम आधार को मान लेंगे कि माना आधार की लंबाई क्या है, यक्स सेंटीमीटर है। तो यहां पे लिखेंगे माना, माना आधार की लंबाई, आधार की लंबाई यक्स सेंटीमीटर है, यक्स सेंटीमीटर है। अब जब हमें लंबाई यक्स सेंटीमीटर है तो यहां से चौड़ाई निकाल लेंगे। चौड़ाई क्या होगी, लंबाई से, आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर अधिक है, यानी लंबाई यक्स है तो चौड़ाई क्या हो जाएगी, यक्स प्लस सेवन। तो यहां पे लिखेंगे चौड़ाई, यदि उसकी ऊंचाई आधार की लंबाई से 7 सेंटीमीटर, ऊंचाई है यहाँ पे, ठीक है ना, ऊंचाई यहाँ पे लिख लेंगे, ऊंचाई जो है क्या हो जाएगा, यक्स प्लस सेवन, ऊंचाई बराबर यक्स प्लस सेवन सेंटीमीटर। ठीक है स्टूडेंट, अब देखिए प्रश्न में क्या बोला हुआ है कि उसका क्षेत्रफल पता है, ठीक है, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल पता है, तो यहाँ पे लिखेंगे समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल, समकोण त्रिभुज का क्षेत्रफल बराबर 30 सेंटीमीटर स्क्वायर। और समकोण त्रिभुज के क्षेत्रफल का फार्मूला आप जानते हैं, 1/2 आधार गुणे ऊंचाई। क्या होता है, 1/2 आधार गुणे ऊंचाई। तो 1/2, अब देखिए आधार, आधार क्या है, यक्स है, ठीक है, और ऊंचाई कितनी है, यक्स प्लस सेवन, तो वह मान रख देंगे यक्स और गुणे यक्स प्लस सेवन बराबर 30। इसी को हल करके यक्स का मान निकाल लेना, यहां से द्विघात समीकरण बनेगा और यक्स का मान आ जाएगा। तो देखिए यहां से क्या करेंगे, यक्स का गुणा कर लेंगे और यहां से 2 का इधर क्रॉस मल्टीप्लाई हो जाएगा, तिरछा गुणा हो जाएगा, तो यह हो जाएगा x square plus seven x बराबर तीस दूनी साठ। ठीक है, अब इसका पक्षांतर कर लेंगे, पक्षांतर कर लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर प्लस सात यक्स, इधर प्लस में है इधर आएगा तो क्या हो जाएगा, माइनस में हो जाएगा, और यह साठ बराबर जीरो। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल अच्छी तरह समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अब देखिए इसका गुणनखंड कर देना, तो यह क्या हो जाएगा, यक्स स्क्वायर साठ का ऐसा खंड जो कि घटाने पे सात यक्स के बराबर हो और गुणा करने पे साठ के बराबर हो, तो यह क्या हो जाएगा, बारह पच्चीस साठ, बारह में से पांच जाएगा सात आएगा, तो यक्स स्क्वायर प्लस बारह यक्स माइनस पांच यक्स माइनस साठ बराबर जीरो। अब देखिए इन दोनों का एक साथ कॉमन, इन दोनों का एक साथ कॉमन, तो यहाँ पे यक्स कॉमन हो जाएगा तो क्या हो जाएगा, यक्स प्लस बारह, यहाँ पे माइनस कॉमन ले लेंगे क्योंकि दोनों ब्रैकेट में सेम सेम आना चाहिए, तो माइनस कॉमन ले लिया और फाइव कॉमन मिल रहा है, तो यहाँ पे यक्स बचा और यहाँ पे क्या हो जाएगा प्लस, यहाँ से भाग देंगे साठ में पांच से तो यह क्या आ जाएगा बारह, दोनों ब्रैकेट में सेम सेम आ गया। ठीक है, अब देखिए यहां से पक्षांतर करके यक्स का मान निकाल लेंगे, तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा, यहाँ पे पहले तो यह कॉमन अभी हो जाएगा यक्स प्लस ट्वेल्व और यह हो जाएगा यक्स माइनस फाइव बराबर जीरो। तो यहां से देखिए यक्स प्लस ट्वेल्व बराबर जीरो, यानी यक्स का मान क्या आ जाएगा माइनस ट्वेल्व। ठीक है, जो कि संभव नहीं है क्योंकि ऋणात्मक जो है लंबाई जो है ऋणात्मक नहीं होती है, तो यहां पे लिख लेंगे यक्स बराबर माइनस बारह मान संभव नहीं है, संभव नहीं है। ठीक है, अब दूसरा मान देखिए, यहाँ पे क्या है, यक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, यक्स माइनस फाइव बराबर जीरो, पक्षांतर कर देंगे तो यक्स बराबर क्या हो जाएगा फाइव। ठीक है, तो यही आधार की लंबाई हो जाएगी जो हमने माना हुआ था यक्स बराबर फाइव सेंटीमीटर, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल अच्छी तरह आप समझ गए होंगे स्टूडेंट्स। अगले प्रश्न को हल करते हैं स्टूडेंट्स। अगला प्रश्न आपका प्रश्न नंबर चार है, दो वर्गों के क्षेत्रफल का योग 117 वर्ग मीटर है, यदि उनके परिमापों का अंतर 12 मीटर हो तो इन दोनों वर्गों की भुजाओं को ज्ञात कीजिए। ठीक है, यह प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है और इस प्रकार के प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम में आते हैं। अब देखिए यहाँ पे क्या है, यहाँ पे दिया हुआ है कि दो वर्गों के क्षेत्रफलों का योग 117 वर्ग मीटर है, यदि उनके परिमापों का अंतर 12 मीटर हो तो उनके वर्गों की भुजाएं ज्ञात कीजिए। तो हमें भुजा तो पता नहीं है, तो हम मान लेते हैं कि पहले वर्ग की भुजा यक्स मीटर है, फिर उसका हम लोग परिमाप निकाल लेंगे। तो यहाँ पे लिखेंगे माना, माना पहले वर्ग की भुजा, पहले वर्ग की भुजा यक्स मीटर है, ठीक है, यक्स मीटर है। अब जब भुजा यक्स मीटर है और वर्ग का परिमाप का फार्मूला क्या होता है, फोर मल्टीप्लाई साइड, यानी फोर मल्टीप्लाई भुजा, तो यहां से इसका परिमाप क्या हो जाएगा, फोर और भुजा कितना है, यक्स है, तो परिमाप हो जाएगा पहले वर्ग का फोर यक्स। अब देखिए दूसरा कंडीशन दिया हुआ है कि यदि उनके परिमापों का अंतर बारह मीटर हो, किसके परिमापों का, पहले वर्ग यानी दूसरा वर्ग और पहले वर्ग के परिमापों का अंतर जो है वह क्या है, बारह मीटर है, ठीक है। तो यहां पे लिखेंगे, यहां पे देखिए दिया हुआ है हमें, तो लिखेंगे दिया है, दिया है दूसरे वर्ग का परिमाप, दूसरे वर्ग का परिमाप माइनस पहले वर्ग का परिमाप, पहले वर्ग का परिमाप बराबर कितना दिया हुआ है, बारह, बारह मीटर, ठीक है। अब देखिए हमें दूसरे वर्ग का परिमाप यहां से हम निकाल लेंगे, तो यहां से क्या करेंगे, दूसरे वर्ग के परिमाप के लिए पहले वर्ग का परिमाप पक्षांतर कर देंगे, यानी दूसरे वर्ग का परिमाप यहां से क्या हो जाएगा, दूसरे वर्ग का परिमाप बराबर देखिए ट्वेल्व और पहले वर्ग का परिमाप कितना है, फोर यक्स, तो यहां पे माइनस में दूसरे साइड जाएगा तो क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा फोर यक्स, ठीक है। वर्ग के परिमाप का फार्मूला होता है चार गुणे भुजा, क्या होता है, चार गुणे भुजा, वर्ग के परिमाप का फार्मूला होता है, ठीक है, बराबर यहां से देखिए चार हम कॉमन ले लेंगे तो यह क्या हो जाएगा, यहां से हो जाएगा तीन प्लस यक्स। हमें भुजा का मान चाहिए तो यहां से भुजा निकाल लेंगे, या चार कहां चला जाएगा, बटे में चला जाएगा। अब यहां से हमें दूसरे वर्ग की भुजा प्राप्त हो जाएगी, तो भुजा बराबर क्या हो जाएगा, चार, ठीक है, ब्रैकेट में तीन प्लस यक्स और बटे में यह जो चार है वह कहाँ चला जाएगा, बटे में कट गया, तो यह हो गया तीन प्लस यक्स मीटर। ठीक है स्टूडेंट्स, उम्मीद करते हैं कि यहां तक बिल्कुल आपको अच्छी तरह समझ में आ गया होगा। अब प्रश्न में क्या बोला हुआ है, दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों का योग, दोनों वर्गों के क्षेत्रफलों का योग। तो अब क्षेत्रफल देखिए, अब यहां क्षेत्रफलों का योग एक सौ सत्रह है, तो देखिए जो वर्ग का क्षेत्रफल होता है भुजा गुणे भुजा, तो दोनों वर्गों के, तो पहले वर्ग की जो भुजा है यक्स है और इसका क्षेत्रफल, ठीक है ना, यक्स गुणे यक्स यानी यक्स स्क्वायर, तो यहां से हो जाएगा यक्स स्क्वायर प्लस दूसरा वर्ग क्या है, तीन प्लस यक्स है, ठीक है, भुजा तीन प्लस यक्स है, इसका स्क्वायर, तो तीन प्लस यक्स का स्क्वायर, तीन प्लस यक्स का स्क्वायर बराबर एक सौ सत्रह के, ठीक है। अब इसी को हल करके यक्स का मान निकाल लेना है, तो इसको हल करते हैं। अब देखिए यक्स का मान निकालेंगे यहां से, यह ए प्लस बी के फार्मूले के रूप में टूट जाएगा, तो यह हो जाएगा ए स्क्वायर यक्स स्क्वायर, इसको तोड़ेंगे ए प्लस बी के होल स्क्वायर में, तो ए स्क्वायर यानी तीन का स्क्वायर नौ प्लस बी स्क्वायर यानी x square plus two A B, तो टू फार्मूले से ए का मान तीन, दो तिहाई छह और यक्स, ठीक है, बराबर एक सौ सत्रह। अब यहां से यक्स और यक्स क्या हो जाएगा, ऐड हो जाएगा, तो टू यक्स स्क्वायर, ठीक है, प्लस सिक्स यक्स, और यहां से देखिए यह जब इधर पक्षांतर होगा तो माइनस में हो जाएगा, ठीक है, और यह नाइन प्लस में, तो एक सौ सत्रह में से एक सौ सत्रह में से हम क्या करेंगे, नौ को माइनस कर देंगे, तो यह क्या हो जाएगा एक सौ आठ बराबर जीरो। ठीक है स्टूडेंट्स, यह एक इक्वेशन बनेगा, इसी को हल करके, यह द्विघात समीकरण है, इसको हल करके यक्स का मान निकाल लेंगे। ठीक है, अब यहां से देखिए क्या कर लेंगे, यहां से हम लोग दो से भाग दे देंगे, प्रत्येक में दो से भाग दे देंगे, तो यह इक्वेशन का क्या बन जाएगा, एक्स स्क्वायर, ठीक है ना, यहाँ पे प्रत्येक पद में दो से भाग देने पर, तो भाग देंगे तो यहाँ दो से दो कट जाएगा, यक्स स्क्वायर प्लस यहाँ दो से भाग देंगे तो यह तीन यक्स माइनस यहाँ दो से भाग देंगे दो पच्चे दस और दो चौके आठ, ठीक है, x square plus three x minus चौवन, ठीक है। अब इसको हल करना है, यानी चौवन का ऐसा कोई खंड जो कि घटाने पर तीन यक्स के बराबर हो, तो नौ छके चौवन, ठीक है। अब इसको हल कर लेंगे तो यहां से हो जाएगा x square plus nine x minus six x minus चौवन बराबर जीरो। इन दोनों में एक साथ कॉमन ले लेंगे तो यक्स कॉमन हो जाएगा, तो यक्स प्लस नौ माइनस, यहां से देखिए यहां से सिक्स कॉमन ले लेंगे तो यक्स, और यहाँ पे देखिए जब छह कॉमन ले ले, छह से छह कटा, इसमें भाग देंगे तो क्या हो जाएगा छह नौ चौवन नौ, दोनों ब्रैकेट में सेम सेम आ गया। अब यहां से क्या हो जाएगा यक्स प्लस नौ और यहां से क्या बचा यक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो, ठीक है। अब यहां से पक्षांतर करके यक्स का मान निकाल लेंगे, तो देखिए यहां से क्या हो जाएगा आपका यक्स प्लस नौ बराबर जीरो, यानी यक्स बराबर क्या हो जाएगा माइनस नौ, ठीक है, जो कि ऋणात्मक मान संभव नहीं है क्योंकि भुजाएं जो है वर्ग की भुजाएं माइनस में नहीं होती, ठीक है। तो यहाँ पे हम लिख लेंगे यक्स बराबर माइनस नाइन मान संभव नहीं है, संभव नहीं है। ठीक है, क्योंकि वर्ग की भुजाएं क्या होती हैं, ऋणात्मक नहीं होती हैं। अब दूसरा मान यहां से क्या प्राप्त हो जाएगा, यक्स माइनस सिक्स बराबर जीरो, यक्स बराबर क्या हो जाएगा सिक्स। ठीक है, यक्स बराबर सिक्स मीटर। ठीक है, तो एक वर्ग की भुजा आ गई छह मीटर। अब दूसरे वर्ग की भुजा देखिए, दूसरे वर्ग की भुजा क्या है, तीन यक्स, तीन प्लस यक्स। तो यहां पे दूसरे वर्ग की भुजा लिखेंगे, दूसरे वर्ग की भुजा, दूसरे वर्ग की भुजा बराबर तीन प्लस यक्स बराबर तीन प्लस यक्स का मान क्या है छह बराबर नौ मीटर। ठीक है स्टूडेंट्स, और यही स्टूडेंट्स आपका आंसर हो जाएगा। पहले वर्ग की भुजा छह मीटर और सेकंड वर्ग की भुजा नौ मीटर। ठीक है, उम्मीद करते हैं कि यहाँ पे प्रत्येक प्रश्न आपको अच्छी तरह समझ में आया होगा। स्टूडेंट्स, अगर वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों तक शेयर करिए। और यहाँ पे जितने भी प्रश्न हमने लिए हुए थे सभी प्रश्न अलग-अलग प्रकार के थे और सभी प्रश्न आपके बोर्ड एग्जाम के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण हैं। चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलिए और अपने दोस्तों तक जरूर शेयर करिए ताकि उनकी भी हेल्प हो सके। धन्यवाद स्टूडेंट्स, जय हिंद, जय भारत।